Dosto aj ke is video का टॉपिक है कि difference between kilowatt and kva. अक्सर आप लोगों के मन में यह कंफ्यूजन बना रहता होगा कि किलोवाट और kva दोनों में क्या अंतर है। तो आज की इस पूरी video को अगर आप वॉच कर लेते हैं तो आप अच्छे से समझ जाएंगे कि दोनों में क्या अंतर होता है, और अगर कभी आपसे इंटरव्यू में इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप ये निर्धारित कर पाएंगे कि आपको जवाब क्या देना है। तो बने रहिए पूरी video के साथ लास्ट तक। जो हमारा किलोवाट होता है और जो हमारा kva होता है, ये दोनों ही पावर होती है, बस दोनों की प्रकृति अलग-अलग होती है। kva और किलोवाट दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, अलग-अलग नहीं है, बस दोनों की प्रकृति अलग-अलग है। अब कैसे प्रकृति अलग-अलग है, आइए उसको भी देखते हैं। देखिए, पावर जो होती है वह तीन प्रकार की हम पावर कैटेगराइज करते हैं, जिसमें से जो पहली होती है अपरेंट पावर, दूसरी होती है एक्टिव पावर और तीसरी होती है रिएक्टिव पावर। तो जिसमें से जो हमारी अपरेंट पावर होती है यह हमारी कुल पावर होती है। ठीक है, कुल पावर मतलब हमने जितना पावर लगाया, जितनी हमने विद्युत शक्ति को दिया, वह हमारा कुल पावर हुआ। तो कुल पावर का मतलब यह हो गया कि kva. अभी मैं आपको इसको डिटेल में समझाता हूं। जो हमारी एक्टिव पावर है इसको हम कहते हैं रियल पावर। रियल पावर का मतलब हो गया किलोवाट, कि कितना पावर हमने यूज किया। मतलब यह हुआ कि जो हमने कार्य किया, वर्क किया, उसको हम किलोवाट में नापते हैं। और जो हमारी रिएक्टिव पावर होती है, इसको यह चीज होती है कि जो नुकसान हुआ हमारा, लॉस जो हुआ, वही हमारा रिएक्टिव पावर होता है। अब आइए इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल के रूप में हम समझ लेते हैं। मान लीजिए आप बाजार गए और आपने एक केला खरीद लिया। अब केला जो आपने खरीदा, उस केले की जो कीमत थी, मान लेते हैं हम दस रुपए का एक केला आपने खरीद लिया। तो अब जब आप बाजार से केला घर पे लेके आएंगे तो इस पूरे के पूरे केले को तो आप खा नहीं जाएंगे, आपको इस केले के छिलके को उतारना पड़ेगा। मतलब आपने पैसा कितना खर्चा किया, दस रुपए का। उसके बाद आप केला आपको तो मिल गया, लेकिन आपने अब इस पूरे केले को तो आप खाएंगे नहीं, इसका आप छिलका उतार देंगे। तो मान लीजिए छिलका आपका इतना हो गया, ये आपका पूरा केला हो गया और ये आपका छिलका हो गया। अब आप खाएँगे क्या? अब आपके पास जो बचा वो कितना बचा? इतना बचा आपका, यह टोटल केला हो गया जो आप खाएँगे। मतलब ये हुआ कि टोटल केला हमारा इतना था, हमको मिला कितना केला खाने के लिए? इतना केला मिला, और हमारा जो छिलका निकल गया वो ये निकल गया। तो मतलब ये हुआ कि हमने पैसा कितने का दिया? पूरे केले का दिया। हमें मिला कितना? इतना केला मिला। आप एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मान लीजिए यह हमारा 100% केला था, हमें मिला कितना? मान लेते हैं हम 80% केला हमें मिला खाने के लिए, तो हमारा नुकसान कितने का हुआ? छिलका जो हमारा निकला वो कितना निकला? 20% का हमारा छिलका निकल गया। तो यही हमारा जो केला पूरा है हमारा, वही हमारा kva हो गया। टोटल एनर्जी, टोटल पावर जो आपकी हो गई वही हमारा एक केला हो गया। अब हमें मिला कितना, हमने खपत कितना किया, खाया कितना, किलोवाट उसको हम बोल देंगे। और जो हमारा लॉस हुआ कितना, 20% का नुकसान हुआ ना। अब इस छिलके को तो हम खाएँगे नहीं, छिलका तो हमारा वेस्ट ही हो गया जो हम यूज नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, नियम से तो हमको यूज करना चाहिए क्योंकि हमने 10 रुपया पूरे केले का दिया है, लेकिन अब चूंकि यह लॉस में चला जा रहा है, नुकसान हो जा रहा है हमारा छिलके का, यही हमारा रिएक्टिव पावर हो गया। तो मुझे उम्मीद है समझ में आ गया होगा आपको। एक मैं और एग्जांपल आपको दिखा देता हूं। मान लीजिए हमारे पास एक ग्लास है, इस ग्लास में इतना पानी भरा हुआ है, ठीक है, लेकिन इसकी कैपेसिटी कितनी है पूरे ग्लास की? इतनी है। यह टोटल ग्लास की कैपेसिटी हो गई, लेकिन ग्लास में पानी कितना आया है? इतना पानी आया है। और हमारे इसमें ग्लास में हम कितने पानी का नुकसान कर रहे हैं? इतने पानी का हम नुकसान कर रहे हैं जो भरा नहीं है। तो ये हुआ कि ये जो पूरा हुआ यह kva हो गया, यह हमारा किलोवाट हो गया जितने का, जितने एरिया का हमने यूज कर लिया, और यह है हमारा रिएक्टिव पावर हो गया। वही चीज जो मैंने आपको केले के संबंध में बताया। तो यह होता दोस्तों पावर। अब देखिए पावर जो हमारी होती है उसमें जैसे कि अब इसको थोड़ा सा और डिटेल हम समझते हैं। मान लीजिए हमारी एक मोटर है, इस मोटर को हमने पीछे से थ्री फेस दिया, 11 एम्पियर का हमने सप्लाई दिया, करंट दिया, लेकिन हमारा जो मोटर है वह कंज्यूम कर रही है 10 ही एम्पियर। तो 10 एम्पियर का कंज्यूम कर रही है जो हमें यूज कर रही है मोटर, हम दे कितना रहे हैं 11 एम्पियर, तो, तो हमारा लॉस कितना हुआ 1 एम्पियर का। यही हमारा लॉस जो है वह हमारा रिएक्टिव पावर होती है। और इसी पावर को हम कम से कम करने के लिए हम कैपेसिटर का उपयोग करते हैं। और यही जो हमारा होता है एक, यही हमारा पावर फैक्टर भी होता है। मतलब ये हुआ कि मोटर में जो पावर गई, इसके अंदर जो हमने पावर डाली वह हमारी kva हो गई, जिस पावर को मोटर ने कंज्यूम किया एक्चुअल में और उसने जो आउटपुट निकाला यह हमारा किलोवाट हो गया, और जो दोनों के बीच का डिफरेंस हुआ वह हमारा पावर फैक्टर हो गया। किलोवाट और kva में क्या-क्या चीजें होती हैं, आइए उसको भी देख लेते हैं। किलोवाट, देखिए किलो जो kva हमारा होता है इसमें वोल्टेज और एम्पियर इसका मल्टीप्लाई हमारा kva हो जाता है, क्योंकि यह चूंकि अब बड़ी यूनिट के लिए हम किलो लगा देते हैं क्योंकि थाउजेंड के लिए हमारा किलो लगता है, लेकिन एक्चुअल में होता क्या, वोल्टेज और एम्पियर मिल करके ही kva बनता है। लेकिन जो हमारा किलोवाट होता है इसमें voltage into ampere into cos phi भी होता है। मतलब ये हुआ कि जिस चीज़ में पावर फैक्टर अगर दिया गया है तो उसकी रेटिंग किलोवाट में होगी और जिसमें पावर फैक्टर नहीं दिया गया है उसकी रेटिंग kva में होगी। अब ये आता है कि किस किस चीज़ की हमारी रेटिंग kva में होती है और किस किस की हमारी रेटिंग किलोवाट में होती है। तो जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है, मतलब ये हुआ कि जिस चीज़ से हमें पावर आउटपुट में मिलेगी, जो पावर आउटपुट करेगा, देगा, उसकी रेटिंग हमेशा kva में होगी, ये चीज़ आप समझ लीजिए। और जो पावर लेगा, जिसके अंदर पावर जाएगी, उसकी रेटिंग किलोवाट में होती है। मतलब ये हुआ कि मोटर हमारी पावर ले रही है, पंखा हमारा पावर ले रहा है, मिक्सी हमारी पावर ले रही है, तो उसकी रेटिंग हमारी किलोवाट में हो जाएगी। और ट्रांसफार्मर, अल्टरनेटर, टरबाइन, ये सारी चीज़ें चूंकि पावर जनरेट कर रही हैं, दे रही हैं, तो इसीलिए उनकी रेटिंग जो हमारी kva में होती है। अगर आपसे कोई कह दे कि किलोवाट से kva में परिवर्तन करिए, बदलिए, तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना है। आपको किलोवाट में जो हमारा लॉस है उसको भाग दे देना है। लॉस हमारा पॉइंट एट हम पावर फैक्टर को रख लेते हैं, जो हमारा लॉस है, तो हमारा एक्चुअल में आ जाएगा। मतलब पावर फैक्टर को हम यदि हम भाग दे देते हैं तो हमारा kva निकल आएगा। अगर kva से किलोवाट को निकालना है तो सिंपल आपको kva में पावर फैक्टर का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका किलोवाट मिल जाएगा। अब एक चीज और जान लीजिए कि जिस चीज में पावर की खपत अगर वह कर रहा है तो उसमें पावर फैक्टर जरूर लिखा हुआ होगा। जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है उसकी रेटिंग kva में क्यों होती है? कारण यह होता है कि Transformer का जो आउटपुट निकलता है वह अलग-अलग चीज़ों को चलाने के लिए होता है, क्योंकि लोड कई प्रकार के होते हैं, रेजिस्टिव, कैपेसिटिव और इंडक्टिव, तीन प्रकार के लोड होते हैं। और इन तीनों प्रकार के लोडों में जो हमारा कॉस फाई होता है वह अलग-अलग होता है, इसीलिए इनकी जो रेटिंग होती है वह kva में की जाती है कि जितना वो एम्पियर कंज्यूम करेगा उसी के अनुसार उसका किलोवाट निर्धारित किया जाएगा। अब आपके मन में ये आ रहा होगा कि जो हमारी एमसीबी होती है वह किसमें होती है, kva में कि किलोवाट में होती है, क्योंकि वो भी पावर आउटपुट में दे रही है। उसमें जो वोल्टेज दिया जाता है वह फिक्स होता है, 220 वोल्ट दिया जा रहा है या जितना भी वोल्टेज दिया जा रहा है तो वह फिक्स होता है और उस पर एम्पियर लिखा हुआ होता है कि कितने एम्पियर की वो एमसीबी है। तो दोनों मिल करके VA वोल्ट एम्पियर बन जाता है। मतलब ये हुआ कि हमारा जो एमसीबी होती है उसकी भी रेटिंग VA में ही होती है, चूंकि यह छोटी यूनिट है इसलिए VA में है। बड़ी यूनिट जो हमारा ब्रेकर वगैरह होते हैं उनकी रेटिंग kVA में ही होती है, ठीक है। चूंकि एमसीबी हमारी छोटी होती है, 32 एम्पियर की होगी, 25 एम्पियर की होगी, 63 एम्पियर की होगी, इसलिए छोटी रेटिंग की है, इसीलिए इसमें हम VA में इसकी रेटिंग होती है, इसलिए इसमें हम एम्पियर को लिखते हैं, क्योंकि वोल्टेज हमारा फिक्स होता है इसलिए हम वोल्टेज को नहीं लिखते हैं, एम्पियर को ही हम लिखते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको यह पूरा जितना मैंने टॉपिक आपको बताया है difference between kilowatt and kVA आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अगर दोस्तों video अच्छा लगा होगा तो video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे उनको अगर इस टॉपिक से संबंधित कोई कन्फ्यूजन हो तो वह कन्फ्यूजन उनकी हमेशा के लिए दूर हो जाए। और हो सके तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और इस video से संबंधित आपकी कोई क्वेरी है, कोई कन्फ्यूजन है या कोई टॉपिक छूट गया है तो उसको भी कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो मिलते हैं एक नए video के साथ। नमस्कार दोस्तों।